एक प्रेमीख हाटू हर महीने जाता है हमारे साथ, नौजवान लड़का है, उसकी उमर भी 30-32, 28-30 साल की होगी, एक मेजर एक्सिडेंट हुआ उसका, सुनना चमतकार, उस लड़के का मेजर एक्सिडेंट हुआ, पाउं में रौड लगे, स्कुरूप लगे, उसने बताया, कि संजय भाई, 50 मिटर भी मैं चलता तो मेरा पाउं इतना सूझ जाता, मैं खड़ा जरूर हो पाता हूँ, हो पाता था, लेकिन चल, 50 मिटर से भी ज़्यादा गर चल लिया, तो फिर चलने के काबिल नहीं रहता था, इसलिए मुझे हर समय, किसी ने किसी गाड़ी की सहायता की दरकार होती थी, बहले शाम बाबा का कोई प्रेमी, सूरजगड़ का नाम सुना आपने, राजस्थान में, सूरजगड़ का बाबा का निसान, बरसों बरस से आता है, और जिस दिन चलता है, 500 किलोमेटर करीब करी और उस निसान के तले, छाओं तले, हिंदुस्तान ही नहीं, नेपाल से और कहां कहां से लोग सूरजगड़ के निसान के साथ चलते हैं, उस निसान में जो भाव है न, साक्षात कृपा होती है, उस लड़के ने बोला कि किसी स्याम ब्रेमी ने मुझे कहा कि सूरजगड़ के निसान में चल, बोला मैं हशा, बले यार तुझे मालूम नहीं, मैं 50 मीटर नहीं चल पाता, निसान में 1.500 किलोमेटर चलूँगा, बले यार निसान जहां से सूरू होगा, वहां से चार कदम चल पढ़ना, गाड़ी में बैठ जाना, सेवा करना, वो बोला मुझे किसी उसने मन बनाकर मुझे सुरजगर ले गया और निसान सुरू हुआ मैं निसान के साथ चला मैं सोचा था कि दस-विस कदम जाकर गाड़ी में बैड़ जाओंगा गाड़ी चल रही थी साथ-साथ मैं भी चल रहा था दस-कदम तो छोड़ो मैं दो-चार किलोमेटर चल गया मुझे कुछ नहीं हुआ वो बला उस दिन का पड़ाव उस दिन का पड़ाव जो था वो मैंने पैदल पार कर लिया और बुला बाबा के खिरपास से देड़ सो किलोमेटर उस पाउँ पर चल कर आया डेड़ सो किलोमेटर उस पाउँ पर चल कर आया जो पचास मेटर नहीं चल पाते थे और उसने बोला बस उस दिन का दिन है उस दिन के बाद अब मैं खूब चलता हूँ कभी पाउँ नहीं फूलता कभी पाउँ नहीं सूजता और मुझे किसी सहारे की दरकार नहीं खाटू आजाना क्यारस को मिलवा दूंगा कलकत्ते आजाना मिलवा दूंगा यह वो दातार है प्रेमियो और जब आएगा तब क्या गाओगे पता है आयो सावलियो सरकार लीले पे चड़े खे लीले पे चड़े खे आयो सावलियो सरकार लीले पे चड़े खे आयो सामलियो सरकार दिले पे चड़े